इंसिडेंस होता है, अगर ऑब्लिक इंसिडेंस होता है तो ये two mu T cos R, और नॉर्मल इंसिडेंस दिया हुआ है, कुछ भी मेंशन नहीं है या दिया हुआ है नॉर्मल इंसिडेंट, तो टू म्यू टी, ये दोनों होगा। ये जो है ये ऑब्लिक इंसिडेंस के लिए ये हुआ। और इसके बाद हमें रिफ्लेक्शन कंसीडर करना पड़ेगा। जैसे मुझे किसी गिवन वेवलेंथ के लिए मैक्सिमम मिनिमा करना है तो कैसे करेंगे, देखो यही केस ले लेते हैं, ऐसे सोचो यही केस ले लेते हैं, नॉर्मल इंसिडेंस करता हूं मैं, फॉर नॉर्मल इंसिडेंस आ रहा नॉर्मल इंसिडेंस, तो पहला रे जो है वो यहाँ से आ गया, रिफ्लेक्ट हुआ, ये एयर, ये म्यू, ये एयर, डायरेक्ट गया, डेंसर से रिफ्लेक्ट हुआ, आया आया जीरो से गया पाई से, फिर एक तो ट्रांसमिट हो गई, तो ट्रांसमिट हो ट्रांसमिट हो गई, तो इसको थोड़ा सा अलग करके मैं बना रहा हूँ, और ये ऐसे चला गया, ठीक है, ऐसे रे जाएगी नहीं, मैं बस सेपरेट करने के लिए बनाया हूँ।
जीरो में।
तो यहाँ जीरो से क्या ट्रांसमिशन में जीरो, यहाँ क्या है एयर से रिफ्लेक्शन हुआ है इसका, रेयरर मीडियम से, रेयरर से रिफ्लेक्शन होगा तो कितने का फेज चेंज, जीरो,
जीरो.
तो जीरो और जीरो से ट्रांसमिटेड जीरो। तभी जो दोनों रेज जा रही हैं उनमें कितने का फेज डिफरेंस है, पाई का। कितने का फेज डिफरेंस है, पाई का। मतलब टोटल जो टोटल जो
का
Five.
Part total जो पाथ डिफरेंस हम देखेंगे, पाथ डिफरेंस देखेंगे, वो delta x is equal to क्या हो जाएगा, टू म्यू टी, और यहाँ से क्या, और और पाई का path difference is equal to कितने का phase difference, lambda by lambda by two.
Two mu T plus pi. Lambda by two.
तो यहाँ से प्लस लैम्डा बाई टू भी कर सकते हैं या माइनस लैम्डा बाई टू भी कर सकते हैं, minus lambda by two, minus lambda by two, ये हो जाएगा माइनस लैम्डा बाई टू।
Lambda by two.
तो this is equal to condition for maxima करना है, तो क्या करेंगे यहाँ पे एन लैम्डा, एन लैम्डा, ये जो टोटल पाथ डिफरेंस है वो एन लैम्डा के बराबर हो जाए। तो यहाँ से क्या आ जाएगी कि जो टू म्यू टी है वो क्या होना चाहिए, two n plus one lambda by two आ जाएगा। बात समझ रहे हो? इसमें एन की वैल्यू क्या होगी, एन की वैल्यू जीरो वन टू थ्री।
Zero से वन,
हम लोग पहले यूज करते थे two n minus one lambda by two, उसका लॉजिक बताता हूँ।
उसमें वन यूज होता।
उसमें लॉजिक ये तो होता था क्योंकि हम मिनिमा के लिए यूज करते थे और मिनिमा में फर्स्ट मिनिमा से स्टार्ट होता है, इसलिए two n minus one use करता था मैं, ठीक है, कि फर्स्ट मिनिमा में डायरेक्ट एन की वैल्यू वन डालनी। अगर two n plus one use करेंगे तो फर्स्ट मिनिमा कहाँ बनेगा, एन इक्वल टू जीरो डालना पड़ेगा,
Yes.
ठीक है, समझ रहे हो? इसीलिए वहां पे टू एन माइनस वन लिखता था मैं कि एन की वैल्यू वन पुट करेंगे तो लैम्डा बाई टू।
हाँ सर वो थोड़ा कंफ्यूजिंग था।
हाँ, बाकी सारे बुक में कई जगह टू एन प्लस वन लिखा रहता है, तो उसमें तुम्हें
हाँ सर प्राय।
टू एन माइनस वन है, टू एन माइनस वन में अब यहाँ पे तुम्हें अल्टीमेटली समझना है कि पाथ डिफरेंस जहाँ पे भी लैम्डा बाई टू का हो, तो two mu T is equal to two n plus one lambda by two, तो नेमिन के हिसाब से था। और मिनिमा के लिए ये क्या है, ये फॉर मैक्सिमा हो गया, for maxima, for minima, minima यहाँ पे two n minus one lambda by two put कर दूंगा, two mu T minus lambda by two is equal to two n minus one lambda by two, तो यहाँ से जो है two mu T is equal to n lambda. Condition देखो रिवर्स हो गई, एन इज इक्वल टू जो भी है zero one two zero one two ऐसा हो जाएगा। मैक्सिमा और ये मिनिमा की कंडीशन हो जाएगी। तो सेंट्रल टाइप का तो कुछ होगा नहीं यहाँ पे, सेंट्रल टाइप का तो कुछ होगा नहीं, तो मिनिमम वैल्यू वैसे ज़ीरो तो क्या होगी, एन की वैल्यू ज़ीरो मतलब थिकनेस ही ज़ीरो, तो मतलब बात ही खत्म। तो इसीलिए इसमें हम बोलेंगे कि मिनिमम जो है वो वन रहेगा ये।
सर ये मैक्सिमम मिनिमम कहाँ पे फॉर्म करेगा? आ, आई में, रेटिना में?
हाँ, रेटिना पे फॉर्म करेगा या कोई स्क्रीन रखेंगे तो उस स्क्रीन पे फॉर्म करेगा।
सर तो स्क्रीन में आने के लिए उसके लिए वाई चाहिए ना सर, वाई कहाँ से आएगा इसमें?
स्क्रीन के लिए वाई चाहिए मतलब
तो मतलब वाई, वाई इक्वल टू कुछ आने से ही तो पता चलेगा ना सर कि, कि मैक्सिमा, मैक्सिमा कहाँ पे, मिनिमा कहाँ पे।
मैक्सिमा मिनिमा कहाँ पे है, उस केस में क्या होगा कि वो तो फिर अलग-अलग रेस के बीच में होगा, वो अलग चीज है। यहाँ पे हम सिर्फ एक ही वेव की बात कर रहे हैं। हाँ, वो बा, वो बात भी तुम्हारी ठीक है, लेकिन वो हम क्या है कि वो हम अगर चेंज करेंगे ऐसे, अगर हम स्क्रीन रखेंगे तो फिर वो डिफरेंट डिफरेंट कंसीडर करना पड़ेगा और थोड़ा ज्यादा हो जाएगा। यहाँ सिर्फ क्या है, दो, दो आ रहे हैं तो उनके लिए उसी पॉइंट पे, गिवन पॉइंट पे कि ये जो दो वेव है, सिर्फ हम यहाँ पे दो ही वेव का सुपरपोजिशन कंसीडर कर रहे हैं।
हाँ।
तो भाई इसका कहना ये है कि इसमें अगर हम स्क्रीन रखते हैं तो वाई, वाई चाहिए, यहाँ से लाइट आएगी तो यहाँ पे तो ठीक है, फिर तो अलग-अलग कंसीडर करना पड़ेगा ना, यहाँ से यहाँ से दो आके यहाँ मैक्सिमा बनाएंगे, फिर ये दो आके यहाँ पे मैक्सिमा बनाएंगे, फिर ये दो आके यहाँ, तो वो तो फिर, फिर अलग-अलग हमें कंसीडर करना पड़ेगा।
यस सर।
यहाँ पे हम सिर्फ थिन फिल्म इंटरफेरेंस ये दो वेव का कंसीडर कर रहे हैं, कौन सा, first reflection from the top and from the bottom.
समझे?
सर एक सोप बबल में जो होता है वो भी इसी यही कॉन्सेप्ट।
वही है, वही होता है। हाँ, सोप बबल में भी थिन फिल्म जहाँ पे भी है, सोप बबल में भी वही होता है। अभी ये तो थोड़ा एक थिन फिल्म लिया प्लेन टाइप का, वैसे बहुत ज़्यादा हो जाएगी एनालिसिस उसकी। तो ये हो गया मैक्सिमा फॉर्म होने की कंडीशन, मिनिमा फॉर्म होने की कंडीशन। अब जैसे इसमें मान लो कि ऐसा लिखते हैं कि ये ऐसे है थिकनेस और ये है थिकनेस है इसकी टी, इधर 1.5, 1.8, 1.3 और यहाँ पे जो है 1.3, 1.3, 1.8, 1.5, ये 3 है। ये हमारा फिल्म है, उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.8 है और नॉर्मल इंसिडेंस है, कोई लाइट यहाँ से इंसिडेंट हो रही है, इंसिडेंट हो रही है। तो फाइनली जो रिफ्लेक्ट होके जाएगी, consider first reflection from the top and first reflection from the bottom, उनके इंटरफेरेंस से हमें मैक्सिमा या मिनिमा की कंडीशन को पुट करना है। तो, तो बताओ क्या इक्वेशन लिखेंगे। जैसे यहाँ से है नॉर्मल इंसिडेंस के लिए हमें लिखना है कि भाई फर्स्ट रिफ्लेक्शन, एक रिफ्लेक्शन यहाँ से कंसीडर करो, दूसरा रिफ्लेक्शन यहाँ से कंसीडर करो, और ये बताओ कि अगर ये दोनों इंटरफेयर करते हैं तो मैक्सिमा मिनिमा की लोकेशन बताना है, मतलब मैक्सिमम मिनिमा फॉर्म होगा, मैक्सिमम फॉर्म होगा या मिनिमा फॉर्म होगा। तो नॉर्मल इंसिडेंस है, नॉर्मल इंसिडेंस, नॉर्मल इंसिडेंस में तो हमें ज्योमेट्रिकल वाला पता है कि लाइट जो जाएगी नॉर्मल इंसिडेंट है तो वहाँ से तो ये तो टी आया और टी गया, तो हो गया mu T, Two mu T.
to.
और उसके बाद रिफ्लेक्शन, तो रिफ्लेक्शन का देख लेंगे, रिफ्लेक्शन का देखेंगे ये डेंसर, डेंसर से रिफ्लेक्ट हुआ, पाई का फेज चेंज, फिर ये आया आया यहाँ से जीरो, ट्रांसमिशन में नो चेंज, फिर रेयरर से रिफ्लेक्शन हुआ, ये तो कुछ चेंज नहीं होगा यार, ये तो कंडीशन तो दोनों सेम हो जाएगा, तो यहाँ चेंज कर देते हैं,
हाँ सर सेम ही हो जा रहा है दोनों में। टू।
यहाँ पे चेंज कर देते हैं, ये 1.5 और ये 1.8, 1.8 ऐसा, या ऐसे कर देते हैं इसमें भी, इसको 1.5 1.5 और 1.3 ऐसे ले लेते हैं। यहाँ से डेंसर से रिफ्लेक्ट हुआ, पाई का फेज चेंज हो गया, रेयरर से रिफ्लेक्ट हुआ जीरो, तो यहाँ पे क्या हो गया, फाइनली ट्रांसमिटेड में जीरो, तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ तो लैम्डा बाई टू का चेंज आया, तो कभी भी अगर लैम्डा बाई टू आएगा तो कंडीशन रिवर्स हो जाएगी। कंडीशन क्या रिवर्स हो जाएगी भाई, two mu T, two mu T is equal to N lambda, N lambda किसके लिए हो जाएगी, फॉर मिनिमा, और यहाँ पे two mu T is equal to two N minus one lambda by two किसके लिए हो जाएगी, फॉर मैक्सिमा।
कुछ तो yes sir, एन प्लस वन
ये एक तो टू म्यू टी है और टू म्यू टी अगर एक्स्ट्रा लैम्डा बाई टू आया तो यहाँ पे लैम्डा बाई टू हम ऐड कर देंगे और उसके अकॉर्डिंग दूसरी तरफ वो माइनस हो जाता है, अफेक्ट कर देता है, कंडीशन रिवर्स हो जाती है। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे मान लो है, यहाँ इंसिडेंट हुआ, यहाँ इंसिडेंट हुआ,
जीरो में ही चले जाएगा।
तो ये डेंसर रेयरर से रिफ्लेक्शन हुआ, तो रेयरर से ये जीरो है तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होके ये जीरो। दूसरा आया डेंसर से रिफ्लेक्ट हुआ, डेंसर से रिफ्लेक्ट हुआ तो ये पाई, पाई, अब पाई पाई अगर है तो ट्रांसमिटेड में नो चेंज, पाई तो ट्रांसमिटेड में नो चेंज, तो यहाँ पे पाई ही रह जाएगा।
पाई तो फिर से जीरो।
तो अल्टीमेटली अब दोनों में फिर से वही डिफरेंस आ जाएगा, जीरो और पाई का ही फेज चेंज हो गया, जीरो पाई का फेज चेंज हो गया, तो इसमें कंडीशन क्या लिखेंगे, two mu T, condition reverse, N lambda किसके लिए, फॉर मिनिमा, अगर मिनिमा फॉर्म होना है, और ये two mu T is equal to two N minus one lambda by two, ये किसके लिए, फॉर मैक्सिमा फॉर्म होना है।
हाँ सर, आप एक बार minus lambda by two put किए थे और इस केस में plus lambda by two, difference क्या है सर?
कहाँ पे डिफरेंस, डिफरेंस अल्टीमेटली हम डिफरेंस ले रहे हैं ना, तो माइनस वाली चीज को हटा ही देंगे।
सर जब हम ये
कहीं पे अगर मान लो एन लैम्डा करेंगे तो two N minus one lambda by two हो या two N plus lambda by two हो, मिनिमम वैल्यू कितनी आनी चाहिए मेरी, minimum value, minimum value lambda by two आनी चाहिए, मिनिमम वैल्यू जो है लैम्डा बाई टू होना चाहिए। तो यहाँ से एक लैम्डा बाई टू यहाँ पे है, अरे two N minus one lambda by two अगर पुट करते हो या two N plus one lambda by two put करते हो, इस दोनों, दोनों कंडीशन मान लो कि मैक्सिमा की है, तो इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी, minimum value lambda by two होगी, माइनस लैम्डा बाई टू का कोई मतलब नहीं है ना, स्टार्टिंग पॉइंट तो हमेशा लैम्डा बाई टू से होगा।
हाँ सर, यस सर,
अगर ये पुट करेंगे तो एन की वैल्यू वन होगी मिनिमम, ये पुट करेंगे तो एन की वैल्यू जीरो होगी, समझ रहे हो?
वन होगी और ये जीरो। हाँ सर, नहीं आप जो पुट किए थे सर पाई के जगह पे माइनस पाई बाई टू, जब ये प्रूव कर रहे थे।
हम्म, हाँ पाई मैं माइनस माइनस, हाँ बोलो रोहित।
सर वो ऊपर वाला रिफ्रैक्टेड रे पाई कैसे हुआ?
ये डेंसर से रिफ्लेक्ट हुआ नहीं, तो डेंसर से यहाँ से
सर उसके ऊपर वाला ये जीरो फिर पाई फिर ऊपर और एक पाई लिखे।
हाँ ये जीरो, तो यहाँ से जीरो, फिर ये रिफ्लेक्ट हुआ डेंसर से, ये पाई, अब ये ट्रांसमिट हुआ, ट्रांसमिटेड में नो फेज चेंज, तो सेम ही रहेगा ना, जो फेज इसका है वही फेज इसका भी हो जाएगा।
हाँ सर, फिर पाई। यस सर। अच्छा पाई का पाई रह गया। अच्छा नहीं सर मुझे लगा और पाई चेंज हो।
हाँ नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ से 1.3 है, ये डेंसर से रिफ्लेक्ट हो रहा है, डेंसर से रिफ्लेक्ट होगा तो पाई का फेज चेंज हो जाएगा, तो फिर से जीरो हो जाएगा। पाई पाई से 2 पाई होगा, और 2 pi is equal to 0,
जीरो हो
zero. हाँ सर।
ठीक है,
हाँ सर।
तो ये चीज है।